आटे के स्नैक्स और अलग अलग तरीके से आटे की रेसिपी तो हमने बहुत बनाया है। अभी चल रहा है लॉकडाउन, तो हम घर में बैठे बैठे क्यों ना आटे के बने इस पापड़ की रेसिपी को बनाई जाए। इसे आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें सिर्फ दो ही चीज़ें यूज हुई हैं जो आपके किचन में आपको आराम से मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं बनाना। बहुत ही आसान, स्वादिष्ट और बहुत ही सरल तरीके से बनने वाले गेहूं के आटे की पापड़। हमने लिया है ये गूंदा हुआ आटा, ये एक कटोरी आटा होगा। इसे हम भिगा देंगे पानी में। हमें इतना पानी डालना है कि आटा अच्छे से डूब जाए। ये देखिए हमने इसमें तीन गिलास पानी डाला है ताकि आटा अच्छे से पानी के अंदर अच्छे से सोख हो जाए, अच्छे से भीग जाए। ये देखिए हम इसे ढक कर रख देंगे एक घंटे के लिए। ये देखिए एक घंटा हो गया है और आटा अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे अच्छे से मसलते हुए बिल्कुल एक अच्छा घोल तैयार करना है हमें। आप पानी के अंदर ही अच्छे से घोल तैयार कीजिए। ये देखिए जो लम्स दिख रहे हैं आपको, हम अच्छे से ये मिक्सर से मिक्स करेंगे ताकि वो अच्छे से बिल्कुल स्मूथ सा घोल बनकर तैयार हो जाए। ये घोल हो गया है तैयार। हम स्ट्रेनर से इसे छान लेंगे ताकि अगर थोड़े बहुत जो लम्स रह गए हैं उसे हम अच्छे से स्पून से मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए आप इसे छन्नी में ऐसे करेंगे तो सारा बैटर एकदम स्मूथ तैयार हो जाएगा। ये देखिए जो नीचे का बचा हुआ है वो भी हम निकाल लेते हैं चम्मच से। ये देखिए निकाल लिया हमने और घोल हो गया तैयार। और इसमें हमें बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे तीन ग्लास और पानी। ये देखिए हमने जितना बनाकर तैयार किया उसमें हमने तीन गिलास पानी ऐड किया। उसे ढककर रख देंगे करीब तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से फॉर्मेट होने के लिए। ये देखिए हो गया है, इस पर झाग आ गया ऊपर। अब हम ये जो भी ऊपर पानी इकट्ठा हुआ है और जो भी झाग हो गया उसे हम अच्छे से धीरे धीरे करके निकाल देंगे सारे पानी को। ये देखिए आप ध्यान से निकालिएगा ताकि जो नीचे बैठ गया है बैटर उसे हमें सेव करना है। उसमें हम डाल देंगे नमक, और अगर आपको अलग से कुछ मसाले डालने हो तो आप डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून सोडा, मीठा सोडा जो खाने वाला होता है वो, और इसमें अच्छे से कर देंगे मिक्स। ये देखिए घोल कुछ ऐसा तैयार हो गया है। और ये जो हमने जो कलसी ली है इसके ऊपर देखिए कोट हो जा रहा है, तो आपको ऐसा ही बिल्कुल बनाकर तैयार करना है। इसे गाढ़ा बैटर आपको नहीं रखना है। ये देखिए इसका इंडिकेशन है कि अच्छे से घोल तैयार हो गया है। ये हमने डाल दिया थोड़ा सा hing, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है hing का स्वाद तो आप इसमें डाल दीजिए। और इसे डालकर अच्छे से हम कर देंगे मिक्स। और छोटी छोटी जो कटोरियाँ हैं आप उसमें आराम से बना सकते हैं। ये देखिए हमें एक चम्मच लिया है और उसे अच्छे से चारों तरफ फैला दिया है। तो ऐसे मेरे पास बहुत सारी कटोरियाँ मैं उसमें डालकर अच्छे से बना लूँगी। अगर आपके स्टील की कटोरी है तो आप स्टील की कटोरी में भी इसे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए हमने स्टील की कटोरी में भी बनाकर आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से ये बहुत सुंदर छोटी छोटी बनकर तैयार होती हैं। ये देखिए हमने कढ़ाई लिया है, उसमें रख दिया स्टैंड और पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। और उसके ऊपर रख दिया हमने बड़ी सी थाली, और थाली में सारे जो हमने बनाकर पापड़ रखे थे वो डालकर और ढक दिए। इसे दस से बारह सेकंड लगते हैं बनने के लिए। और ये फटाफट से देखिए उसका कलर चेंज हो जाता है। कलर चेंज हो गया है, हम इसे निकाल लेते हैं।
और पाँच से छः सेकंड बाद आप इससे निकाल लीजिए सारी कटोरियों से पापड़ को अच्छे से निकाल लीजिए। ये देखिए, अगर आपको बड़ी प्लेट में भी बनानी हो तो आप प्लेट में डालकर फैला लीजिए और अच्छे से ढक दीजिए। उसे भी बारह से पंद्रह सेकंड रखिए और जैसे ही कलर चेंज हो जाए वैसे आप इसे निकाल लीजिए। इसे निकालना भी बहुत ही आसान है। ये देखिए, बहुत आसानी से निकल जाता है और पापड़ तो बहुत अच्छे बनते हैं। इसके फूलने के बाद इतना अच्छा क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। ये देखिए निकल गया है। सिर्फ थोड़ा सा धीरे से आप नाइफ़ की हेल्प से उठाइए और ये निकल जाता है बहुत आराम से। इसमें कोई ऑयल और कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं, हमने किसी भी कटोरी में ऑयल नहीं लगाया है, बिना ऑयल के हमने बनाया है इसे। ये देखिए हो गया है तैयार, कितने अच्छे से निकल भी जा रहा है। ये देखिए ऐसे हम सारे पापड़ को तैयार कर लेते हैं। ये देखिए हमने सारे पापड़ को कर लिया तैयार।
ये देखिए ये छोटे छोटे पापड़ भी हो गए हैं तैयार।
छोटी बड़ी जो भी कटोरी मेरे पास थी मैंने सब में डालकर अच्छे से बना लिया है। ये देखिए, और ये हो सूख गया है।
ये देखिए पापड़ बनकर हो गए हैं तैयार।
अगर धूप नहीं है तो आप इसे पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, क्योंकि बहुत पतला होता है, फटाफट सूख जाता है ये।
ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी बना कर तैयार किए थे और बहुत छोटे छोटे पापड़ बने हुए हैं।
ये देखिए हमने इसे सुखा लिया है अच्छे से।
छोटी छोटी कटोरी में बनाए।
अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा फूल जा रहा है, छोटी छोटी पापड़ भी बड़ी हो जा रही है फूलने के बाद और बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची है। ये देखिए आप घर बैठे बैठे इतने अच्छे आटे के पापड़ बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब जब भी आटा बच जाए तो आप ऐसे पापड़ बनाकर आराम से तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने पापड़ को फ्राई करके दिखा दिया है।
टर्न कितने बड़े बड़े
ये देखिए बहुत अच्छे से फूल जाता है ये पापड़ और बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची होता है। ये देखिए ये प्लेट वाली पापड़ है और ये जो कटोरी में हमने डाला था ये वो वाले पापड़ है। ये देखिए है ना अमेजिंग, बहुत अच्छे।
देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा पापड़ बहुत टेस्टी लग रहा है और इसको बनकर
आप ये आटे के पापड़ घर पे बना के तैयार कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये आटे के पापड़ की रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे करके ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
बहुत आप ये पापड़ ज़रूर ट्राई कीजिए, ज़रूर बताएँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।
So thanks for watching, bye bye, thank you.